हाय, नमस्ते, प्रणाम। हम samajwadi गायक Sunil उर्फ sintu yadav। एक विशेष मुद्दे की बात। आज देश और प्रदेश में माहौल ऐसा पैदा हुआ है, आप लोग टीवी, न्यूज़, अखबार, फेसबुक जो भी खोल रहे हैं, जब भी एक ही चीज़ की मार, एक ही चीज़ की बात आपको और हमको देखने को और सुनने को मिल रही है। जाति धर्म, जाति और धर्म। बल्कि हमारे देश में, हमारे प्रदेश में ये पहले कभी नहीं हुआ जब अब हो रहा है। और आरक्षण ख़त्म कर दिया गया, ये सच्चाई से आप हम सभी लोग रूबरू हैं। और एक चीज़ सच्चाई आपको और हमको जो पता है, फिर भी हम आपको बताना चाहेंगे कि इस देश को गुलाम होने से पहले इस देश में जो बड़े-बड़े राजा महाराजा हुआ करते थे वो उच्च कास्ट के लोग थे, आपको पता है। और आज भी जो ज़मींदार हैं, जिनके पास ज़्यादा ज़मीन है, ज़्यादा पहले से ए, सक्षम हैं, वो बड़े जाति के लोग हैं, उच्च जाति के लोग हैं। और फिर भी हमारा देश गुलाम हुआ। दूसरी बात, हम ज़्यादा करके ये लोग टारगेट करते हैं कि यादव देशभक्त नहीं है, जातिगत वाले शब्द पे हम आपको बता रहे हैं। तो शहीदों में गिनती अगर किए जाए यादवों की पहले से और आज तक, akhilesh yadav को टारगेट करके कहा जाता है, इसलिए हम ये बात कह रहे हैं। अगर देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि देशभक्त कौन है। दूसरी बात यह है कि शूद्र, छोटी जात और बड़ी जाति वाली, तो देखिए पहले हम खुल के नहीं बोलना चाहते थे और अभी भी खुल के नहीं, लेकिन डर के भी रहना अच्छी बात नहीं है। साथियों, सच्चाई ये है कि डर के भी रहना अच्छी बात नहीं है। हम छोटे जाति हैं तो छोटी जाति हैं। जाति बांटा किसने? जो आज ये ना, जो लोग ये चिल्ला रहे हैं, जो लोग ये चिल्ला रहे हैं, आज अपनी अपनी रोटी सेक रहे हैं, इस देश में आपको सच्चाई बता रहा हूँ और ये दिल ठोक के कह रहा हूँ, हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग नहीं हो रही है, सिर्फ उच्च जाति राष्ट्र बनाने की मांग हो रही है, हिंदू राष्ट्र बनाने की कभी नहीं मांग हो रही है। हिंदू राष्ट्र तो है ना भैया, कब मुसलमान राष्ट्र है अपना भारत? अपना भारत मुसलमान राष्ट्र हुआ था कब? कब आपको लगा? बड़े बड़े जगहों पे, जितने भी बड़े बड़े जगहें हैं, आप ही के सभी हैं, हमारे हिंदू भाई सभी जगह, प्रधानमंत्री हिंदू है, राष्ट्रपति हिंदू है, मुख्यमंत्री हिंदू है, सब तो हिंदू ही है ना। फिर खतरे में कैसे है? फिर हमारा भारत अब कैसे हिंदू राष्ट्र होगा?
ये हिंदू राष्ट्र नहीं, बड़े जाति के नाम पर राष्ट्र बनाने की मांग है। और ये लोग, इनके में एक चीज़ और है, देखिए हमने एक न्यूज़ देखा है अभी, कोई राय साहब थे और कोई जाति के, अब खुल के मैं बताना चाहूँगा और हम बोलेंगे, जाति के चमार थे, न्यूज़ कर रहे थे और जाति के राय थे वो सामने वाले। न, आज तक की खबर ऐसे कोई न्यूज़ है, हम वीडियो डालेंगे, आप लोग देखिएगा। उस माइक वाले को सीधा बोल रहे हैं, माइक इसमें डाल दूंगा, माइक उसमें डाल दूंगा, भोसड़ी वाले नीच जाति तुम लोग का क्या है। ये इनका प्रोपगंडा है और ये इनकी जबान है। आप मानिए इस बात को, ये हर जगह जबान है। मैं फिर से सोशल मीडिया फेसबुक पे हमेशा देखते आ रहा हूँ, अभी तक देखते आ रहा हूँ फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे। हम और आप किसी बात का विरोध करें, हमें तो कोई नहीं अभी तक वो शब्द लिखा। अगर मुझे किसी दिन किसी ने लिखा तो मैं तो सही बता रहा हूँ कि जिस भाषा में वो लिखेगा उसको उसी भाषा में जवाब दूंगा। और आप लोग जानते हैं अच्छी तरीके से, मैंने कितने लोगों को पोस्ट पे देखा और कमेंट पढ़ा तो उसमें लिखा है, हमारे ही कास्ट के भाई यादव हैं लोग जो पोस्ट डालते हैं तो उसके नीचे आते हैं लोग, बड़े कास्ट के लोग, उस पर लिखते हैं कि तू हिंदू नहीं है, तेरे घर में ज़रूर अब्दुल ने दीवार फान के गया था। तो ये सब जो लैंग्वेज है इनकी, ये कहवाना चाहते हैं कि हमारी जो इतिहास आप जानते हो, हमारी जो कथाएं जानते हो, उसको आप भी बोलो। और ये मजबूर कर रहे हैं अपनी कथाओं को बुलाने पे, और हम और आप बर्दाश्त के बाहर हो रहे हैं। हम भी बोल देंगे उस शब्द को जिस शब्द से वो नवाज रहे हैं और वो सुन रहे हैं। सोचिए, एक चीज़ और मैं बता देना चाहूँगा कि ये जो बड़े कास्ट के लोग हैं, जब वहाँ कमेंट करते हैं तो छोटे कास्ट के लोग वहाँ लिखते भी हैं सीधा सीधा, तेरी माँ का ये, तेरी बहन का ये। आप लोग और बड़े कास्ट के लोग, ये लोग खुद अपना सम्मान कम कर रहे हैं। आप अगर नहीं लिखते तो उसकी हिम्मत नहीं कि आपको लिख दे, छोट जाति का होकर के। जाति को बांटा है आप लोगों ने भैया, हम लोगों ने नहीं बांटा है, शूद्रों ने नहीं बांटा है। ब्राह्मण यहाँ बैठा दिए दिमाग में, ब्राह्मण यहाँ है, क्षत्रिय यहाँ है, शूद्र गया पैर के नीचे। ये इतिहास है, ये इतिहास बनाया गया है। इतिहास सच्चाई आप जानोगे, इस इतिहास ये है कि दलितों को आपके दरवाजे पे खड़ा नहीं होना होने दिया जा रहा था। उनके गले में इधर मटकी बांध के रखी जाती थी कि थूको इधर ही, झाड़ू बांध दिया जाता था, पानी नहीं पीने देते थे, छूने नहीं देते थे। ये इतिहास कौन बताएगा? ये इतिहास है। इतिहास ये है, स्तन काट दिया जाता था औरतों का, जबरदस्ती उठा लिया जाता था द- दलित औरतों को बड़े कास्ट के द्वारा। और ये इतिहास है। क्यों नहीं चलाई गई उस फिल्म को आज तक किसी ए, चैनलों पे? क्योंकि ऊपर से लेके नीचे तक इनका दबदबा है और इस दबदबा को हमको और आपको अब समय आ गया है लड़ने का, एक संगठित होने का।
और एक साथ हो करके इन लोगों को जवाब देने का। अगर अब नहीं हुआ ना भैया तो कभी नहीं होगा। और ये अपने मकसद में लगभग कामयाब हो चुके हैं, थोड़ी सी बाकी है। और वहाँ से आप हम और हम और आप अगर चाहेंगे तो इस चीज़ को बदल सकते हैं, अगर नहीं चाहेंगे तो ये जो थोड़ी सी चीज़ बाकी इनको भी ये पूरा कर लेंगे। और जब पूरा कर लेंगे तो जिस स्टोरी, जिस कहानी को ये सिंटू आज सुना रहा है, उसी स्टोरी और उसी कहानी को एक दिन आप अपने आंखों से देखोगे, अपने परिवार को देखोगे। और ये सच्चाई है साथियों, और ये दिल से आवाज़ निकल रही है, ऐसे बनावटी आवाज़ नहीं है भैया, ये सच्चाई आपको देखना। akhilesh yadav पागल नहीं है। मैं आपको एक चीज़ और बता रहा हूँ, एक ही इंसान है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप akhilesh yadav का सपोर्ट करना, वोट देना, आपको जो जिससे अच्छा लगे आप जिसको वोट देना उनको आप वोट दीजिए। लेकिन एक चीज़ जान लीजिए, akhilesh yadav एक समाज के लिए लड़ रहा है, एक दलित और शूद्र और छोटे जातियों के लिए लड़ रहा है कि हमारे समाज के लोग और हमारे, अ, किसान भाई, हमारे गरीब मजदूर भाई दबाए जा रहे हैं, उसके लिए लड़ रहा है। नहीं तो एक चीज़ सोच लीजिए, हमारे और आपके पास अगर 5 लाख, 10 लाख, 1 करोड़ 50 लाख रुपया हो जाए तो हम ये सोचते हैं हमारा जीवन अब अच्छे से बीत जाएगा। उतना उस इंसान के पास सक्षम है जीवन बिताने के लिए। क्यों लड़ रहे हैं? हमारे और आपके लिए और इस समाज के लिए। और अभी भी समय है साथियों, बात बहुत है कहने के लिए, दिल में कलेश था, बर्दाश्त नहीं होता है तो मैं आपको बीच में थोड़ा रूबरू हो जाता हूँ। और फिर अगली बार इस कुछ बातें रखेंगे, ज़रूर रखूँगा। तब तक के लिए आपको जय समाजवाद, जय अखिलेश। संगठित होइए, एक साथ होइए, देश बचाइए, प्रदेश बचाइए और समाज बचाइए, अपने बच्चों का भविष्य बचाइए। आगे आपकी इच्छा और वो जो कहते हैं उनके हिसाब से प्रभु की इच्छा।